हो लो कैसे हैं आप लोग आज का वीडियो बहुत ही यूदिक होने वाला है क् един की आज मैं आप लोगव के लिए एक ओर चाइनिज अप्लिकेशन लेके आया हूँ और आज का इस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो बताऊंगा, उस टॉपिक पे आप लोगो 0% competition मिलेगा, मैंने YouTube पे बहुत सर्च किया, फिर भी मुझे मात्र एक ये चैनल ऐसा मिला, जो इस टाइप का वीडियो बनाता है, अब दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को प्रख रहने वाले हो, इतना बेहतरिन इनका वीडियो बनाता है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, यहां पे दोस्तों इन्होंने 7 घंटा पहले वीडियो अपलोड किया है, इनका 14,000 वीडियो आ चुका है, और ये एक दिन पहले अपलोड किये थे, इनका 54,000 वीड आ चुका है, दो दिन पहले ये भी अपलोड किये थे, 17,000 वीडियो आ चुका है, तीन दिन पहले अपलोड किये थे, 46,000 वीडियो आ चुका है, मतलब मैं ये कहना चाता हूँ, कि बहुत अच्छी वीडियो आती है, बहुत अच्छा, और इस तरह के चैनल बहुत तेजी से ग्रो होता है, क्यांकि इस टाइब का वीडियो आपके हर घर में देखने वाले मिल जाएंगे, क्याएकि यस टाइब का वीडियो बनाती है, इस टाइब का घर का वेस्टेज जो कपड़ा होता है, उसको यूनिक तरीके से कैसे हम यूज कर सकते हैं ज्यादत और लोग होते हैं कि उनके घर का जो पुराने कपड़े हो जाते हैं छोटे हो जाते हैं उनको फेक देते हैं लेकिन उसका यूनिक तरीके से यूज करने का ये तरीका बताती हैं दोस्तों इनके पॉपलर वीडियो में आ जाते है और दोस्तों इनका thumbnail देख सकते हैं, जो चीजी ये बनाती हैं, उसी का thumbnail बना देती हैं, और लिखती भी ज़्यादा कुछ नहीं है, फिर भी इनका video viral जाता है, और काफी लोग ज़्यादा इनका video पसंद करते हैं, अब दोस्तों इस तरह का video होता है, हर घर में देखने वाले यही बताती हैं, तो दोस्तों मैं ये video आपको एक प्ले करके दिखाता हूँ, तो दोस्तों देख रहे हैं, इनका videos मैंने mute कर दिया है, इनका आवाज, copyright का issue नहीं आए, क्योंकि इनका वर्जिनल वायस है इसमें, तो copyright का issue आ सकता है, इसलिए मैंने इनका आवाज mute कर दिया, तो दोस्तों इनका video देख लिजे, कितना unique video है, अब दोस्तों आपने video देख लिया, अगर आपको सिलाई का knowledge है, तो आप चाहें तो इस तरह का video बहुत असानी से create कर सकते हैं, अपने घर पे बना सकते हैं, अगर आपको knowledge नहीं है, फिर भी tension लेने की जरूरत नहीं है, अब मैं आपको ये बताऊंगा कि इस type का video आपको कहां से लेनी है, और कैसे editing करनी है, ताकि आपको कभी भी copyright का issue नहीं आए, दोस्तों हमारे इस video को अगर एक लाख लोगों ने देखा हो, और सब लोगों ने इस तरह का channel पे काम करेंगे, तो किसी का भी channel पे किसी भी तरह का कर देता हूं, अब लेके चलता हूं आप लोगों को उस Chinese application से, जिस Chinese application से आपको videos लेना है, अब ये Chinese application कौन सा है, कहां मिलेगा, मैं आपको सब कुछ बता दूँगा, यहाँ पे दोस्तों इस तरह के बहुत सारे video आपको मिल जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं, जब इस इस टाइब के बहुत सारे videos आपको मिल जाएंगे, देख सकते हैं, अब दोस्तों सवाल यह है कि इस video को हम download कैसे करेंगे, अब दोस्तों इस video को download करने के लिए यहाँ पे share पे क्लिक करते हैं, तो एक download का option आता है, यहाँ से अगर download करेंगे तो watermark आ जाएगा, अगर watermark आए दोस्तों, आपको एक परीकाम अपनाना है, इसके लिए आपको करना क्या है, उंगली ऐसे रखना है, और इसको ऐसे scroll करना है, जब ऐसे scroll करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, इसके video के उपर किसी भी तरह का कोई watermark नहीं है, नीचे कुछ Chinese language में लिखा हुआ र देंगे, अब इसके बाद आपको करना क्या है, आपको ऐसे slide करना है, और यहाँ से आपको screen recording कर लेना है, हर किसी के mobile में screen recorder होता है, आपको उससे screen recording कर लेना है, अगर आपके mobile में screen recording नहीं है, तो आपको करना क्या है, एक application screen recorder का install कर लेना है, उससे आप easily screen recording कर सकते हैं, करने क बार दोस्तो हम चलेंगे editing process में editing के लिए हम काइन master application का use करेंगे अगर आपके पास काइन master application है तो आपको open कर लेना है अगर यह वाली application आपको चाहिए तो हमारे telegram चैनल पर visit करिए वहाँ पर आपको यह application भी मिल जाएगा create पर click करने के बार दोस्तों short video हम बनाएंगे तो 9.16 देशियो select कर लेना है और create पर click कर देना है create पर click करने के बार कुछी इस तरह का interface आपके सामने आएगा यहां पर सबसे पहले आपको क्या करना है एक background लेना है तो background के लिए आपको image acid पर click करना है यहां से कोई भी background आपको select कर लेना है तो मैं black background select करूंगा इसके बाद आपको back कर देना है बैक करने के बाद दोस्तों इसको आपको scroll करके आपके अपने video के हिसाब से कर लेना है जितना बड़ा आपका video हो इसको हम बड़ा कर लेंगे बड़ा करने के बाद आपको timeline के first में आना है दिन इसको back कर देना अब आपको layer पर click करना है media पर click करना है और आपको वाली video लेनी है जो हमने screen recording की है Chinese application से तो यहां पर दोस्तों हमने वाली video select कर लिया select करने के बाद आपको back कर देना अब दोस्तों इसमें कुछ best stage part है first में है और end में है तो सबसे पहले इसको हम cut करके निकाल लेंगे तो यहां से दोस्तों उस layer को आपको select करना है देन यहां से select करना है कहां से हमारा best stage part है जिसकी हमको जरूरूरत नहीं है तो वहां पर आपक इसके बाद हम timeline के end में जाएंगे जहां पर हमारा best stage part है वहां से हम cut करके निकालेंगे तो दोस्तों यहां से हमारा extra part है जो हमें नहीं चाहिए इसको रखना है यहां पर और यहां पर आपको trim पर click करना है then trim right पर click करके इसको निकाल देना है इसके बाद आपको video के first में आ इसको back करने के बाद then आपको side side में जो दिख रहा है उसको crop करके निकालना है तो आपको layer को select करना है और नीचे जाएंगे तो आपको cropping का option दिखेगा इस पर click करना है then इसको crop कर लेना उपर से black वाला निकाल देना crop करके और नीचे से निकाल देना है जो Chinese तक लिखा है वह कोने लेजा के ऐसे adjust करना है इस तरह से इस तरह से adjust करना है यहां से इसको scroll करके पूरा नीचे तक कर देना ऐसे full screen तो दोस्तों यह हमारा video full screen में आ गया अब यहां पर आपको क्या करना है इसको back कर देना बैक करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है फिर layer पर क्लिक करना है media पर क्लिक करना है media पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके channel का जो भी logo है आपको यहां पे logo select कर लेता हूँ लोबो सेलेक्ट करने के बाद इसको बैक करेंगे, बैक करने के बाद दोस्तों इसको छोटा कर देना कुछ इस प्रकार से, ऐसे छोटा करना है और बिल्कुल उपर में एक शाइड में ले जाके कॉर्णर पर ऐसे परजेस्ट कर देना है, अब दोस्तों इस लोबो का क्या फा सबस्ट करने बाद इसका जो स्पीड है थोड़ा कम कर देंगे इसके बाद इसको बैग करने के बाद दोस्तों अब हम इसको प्ले करेंगे तो देखिए यह बहुत आराम से श्मूथली चलेगा अभी यह थोड़ा स्पीड में है तो पर कोई दिक्कत नहीं चल जाएगा इसके बाद दोस्तों यह जो वीडियो हना है चाइनीज लंग में में है तो इसको म्यूट करना है आपको वीडियो को स्लेट करना है और यहां पर आपको मिक्सर पर क्लिक करना है और इसको बिल्कुल कर देना आवाज ब दाहरण के लिए कोई सा भी म्यूजिक select कर ले रहा हूं आप लोगों को बताने के लिए तो यहाँ पर मैं यह वाली मृजिक select कर ले रहा हूं select करने के बाद इसको back कर देंगे उसके बार दोसतों आपको करना क्या है इस background music को आमको select करना है ठीक है इसके बाद आपको mixer पर क्लिक करना है और इसका आवाज आपको कम कर देना कम मतलब इतना करना है हलका हलका सुनाई दे बिल्कुल smoothly इसके बाद इसको back कर देंगे back करने के बाद अब दोस्तो सबसे important है इसमें आपको wise over करना है तो wise over कैसे करना है आपको वीडियो को एक दो बार play करके देख लेना है प्ले करके देखेंगे कैसे कैसे क्या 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 कर रहा है उसी हिसाब से आपको लिख लेना है उसके बाद आपको wise over कर लेना है तो जैसे द वीडियो ये cutting कर रहा है तो आपको बोलना है कि दोस्तों ये हमारा कपड़ा पुराना हो चुका है आज मैं इसको use करने के लिए एक नया रूप देंगे तो इसको यहां से cut करके निकाल देंगे दिन किसी चीज से इसको round circle का marking कर लेंगे marking करने के बाद इसको अच्छे से marking करके beach से cut करके side side से cut करेंगे और beach से cut करके निकाल देंगे और एक लंबी 20 tight में इसको बना लेंगे उसके बाद आपको पठी बनाने के बाद इसमें हम joint कर देंगे joint करने के बाद दोस्तों यहां पर देख सकते हैं एक यूनिक तरीके का हमारा फराक बन गया, अब ये पैंट का यूज करने का हमने एक नया रूप दे दिया, अब कितना यूनिक और कितना बहतरीन लग रहा है, इसी तरह से आपको recording कर लेना, recording करने में problem होता है, तो आपको script लिख लेना है, script लिख लेना है, script लिखने के problem नहीं आएगा, तो दोस्तों ये Chinese application आपको हमारे टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा, टेलिग्राम चैनल का link डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप जा करके easily download कर सकते हैं, ये काइन मास्टर अप्लिकेशन भी हमारे टेलिग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो दोस्तों व bit rate बढ़ाएंगे, तो आपकी video की quality बहतर हो जाएगी, और कम करेंगे तो video की quality आपकी low हो जाएगी, लेकिन मैं दोस्तों आपको बताऊँगा, minimum कम से कम आपको इसका bit rate 10 तक रखना है, इसके बाद आप high भी कर सकते हैं, लेकिन 10 से कम आपको नहीं करना है, जितना बढ़ा क करेंगे, वीडियो की file बड़ी होती जाएगी, और save as video पे click करके इसको gallery में save कर लेना है, तो दोस्तों ये editing का full process था, तो दोस्तों ये video आपको कैसा लगा हमें comment में जरूर बताईए, और video पसंद आई हो तो एक like जरूर कर देना, और इसी तरह की unique information के लिए हमारे channel को subscribe करके bell icon को press कर देना, तो मिलते हैं दोस्तों next video में, तब तक लिए tata bye bye